एक आदमी हमेशा की तरह अपने नाई की दुकान पर बाल कटवाने गया। बाल कटाते वक्त अक्सर देश दुनिया की बातें हुआ करती थी। आज भी वे सिनेमा, राजनीति और खेल जगत इत्यादि के बारे में बात कर रहे थे कि अचानक भगवान के अस्तित्व को लेकर बात होने लगी। नाई ने कहा, देखिए भैया, आपकी तरह मैं भगवान के अस्तित्व में यकीन नहीं रखता। तुम ऐसा क्यों कहते हो? आदमी ने पूछा। अरे, ये समझना बहुत आसान है, बस गली में जाए और आप समझ जाएँगे कि भगवान नहीं है। आप ही बताएँ कि अगर भगवान होते तो क्या इतने लोग बीमार होते? इतने बच्चे अनाथ होते? अगर भगवान होते तो किसी को कोई दर्द, कोई तकलीफ नहीं होती। नाई ने बोलना जारी रखा, मैं ऐसे भगवान के बारे में नहीं सोच सकता जो इन सब चीजों को होने दे। आप ही बताए कहाँ है भगवान? आदमी एक क्षण के लिए रुका, कुछ सोचा, पर बहस बढ़े ना इसलिए चुप ही रहा। नाई ने अपना काम खत्म किया और आदमी कुछ सोचते हुए दुकान से बाहर निकला और कुछ दूर जाकर खड़ा हो गया। कुछ देर इंतजार करने के बाद उसे एक लंबी दाढ़ी मूछ वाला अधेड़ व्यक्ति उस तरफ आता दिखाई पड़ा। उसे देखकर लगता था मानो वो कितने दिनों से नहाया धोया ना हो। आदमी तुरंत नाई की दुकान में वापस घुस गया और बोला, जानते हो इस दुनिया में नाई नहीं होते। भला कैसे नहीं होते हैं? नाई ने सवाल किया, मैं साक्षात तुम्हारे सामने हूँ। उद्धरण चिन्ह। नहीं, आदमी ने कहा, वो नहीं होते हैं वरना किसी की भी लंबी दाढ़ी मूछ नहीं होती, पर वो देखो सामने उस आदमी की कितनी लंबी दाढ़ी मूछ है। अरे नहीं भाई साहब, नाई होते हैं लेकिन बहुत से लोग हमारे पास नहीं आते। नाई बोला। बिल्कुल सही, आदमी ने नाई को रोकते हुए कहा, यही तो बात है, भगवान भी होते हैं पर लोग उनके पास नहीं जाते और न ही उन्हें खोजने का प्रयास करते हैं, इसीलिए दुनिया में इतना डैक दर्द है।